पीवी के सबसे कॉंट्रोवर्सियल सो बिग बॉस 13 में इस बार दूसरा एलिमिनेशन होने वाला है इस हफते एक बार फिर घर के किसी सदसे को बिग बॉस को अलविदा कहना होगा बिग बॉस के फैंस ये जानने के लिए काफे उत्सुक हैं कि इस बार शोग में किस कंटेस्टेंट की जड़निक खतम हो जाएगी इस हफते घर से बेघर होने के लिए 6 कंटेस्टेंट नॉमिनेटेड हुए हैं इन में लर्कों में असिम रियाज, पारस छाबरा, सिधार्थ दे और अब्बु मरलिक का नाम शामिल है जबकि लर्कियों में रश्मी देसाई और माहिरा शर्मा है बता दे कि बिग बॉस ने हफते शुरुआत में घोशना की थी कि इस हफते डवल ऐलिमिनेशन होगा जिसमें एक लर्का और एक लर्की को घर से बेघर किया जाएगा लेकिन वीकेंड का वार एपिसोड में सल्मान खान ने शो में नया ट्विस्ट लाते हुए दोनों नॉमिनेटर लर्किया रश्मी और माहिरा को सुरक्षित कर दिया इसी के साथ सल्मान ने बताया कि इस हफते एक लर्का और एक लर्की नहीं बल्कि दोनों लर्कों को ही घर से बेघर किया जाएगा इसी के साथ सल्मान ने सनिवार के एपिसोड में अशीम रियास को भी सुरक्षित कर दिया यानि पारस चाबरा, अबू मलिक और सिधार्थ डे अभी भी नॉमिनेशन के घेरे में हैं बिग वोस फैन कलब के मुताबिक इस हफते अबू मलिक की छो में जरनी खत्म हो जाएगी यानि इस हफते अबू मलेक बिग वोस तेरह से ऐलि GOOD हो जाएगे वहें विग बॉस के फाइन कलब का दावा किया जा रहा है कि इस वर Elimination में एक नया ट्विस्ट देखने को मिलेगा जिसके तहट इस वर से अब्बू मलिक को ही Eliminate किया जाएगा जबकि दूसरे Elimination को Cancel कर दिया जाएगा इसी के साथ पारस छावरा और सिधार देशरक्षित हो जाएंगे हाला कि अभी तक इस वारे में कोई भी ओफिशियल जानकारी नहीं आई है